हेलो फ्रेंड्स हमारे चैनल में आपका स्वागत है अज हम एक बेबी सॉक्स बनाना शिखेंगे यह देखिए इसके लिए हमने यह पिंक कलर की ओन और दस नंबर के सलाई लिए यह देखिए अब इसको हम बनाना शुरू करते हैं कि देखिए इसके लिए हम पहले यह सिंगल ले लेंगे फिर अब सबसे पहले इस पर हम फुर्टी फंदे डालेंगे यह देखिए यह इस तरह से इस तरह से इसको ले लेंगे यह देखिए इसके बीच में से इस तरह से ऐसे घुमाते हुए यह देखिए इसको ऐसे टाइट क कि इसको ऐसे लेंगे फिर यह फंदा इस पे से लेते हुए इसको ऐसे टाइच कर देंगे इससी दर से अमने 44 पंदे डाल लेने है यह देखें इसको ऐसे लेंगे हो उठे इसके 20 से इस तरह से निकालते हुए यह देखे फिर वापस इसको इसकी उपर से निकाल देंगे और इस तरह से टाइट कर देंगे का उसी तरह से मैं 44 फंदे डालेने के इसके लिए हम सिंगल उन लेंगे ने तो यह मोटा ज्यादा हो जाएगा इस वहे से यह फंदे हम सिंगल उन-से लेंगे यह देखें एजिए हमने यह 44 फंद्र डाल DAL Commissioner ली अब सभी फंदों को उल्टा उल्टा बोन लेंगे यह देखिए इस तरह से सभी फंदों को उल्टा उल्टा बोन लेंगे पूरी सलाई हमने इसको बनाने के लिए पिंक कलर लिया है आपको जो भी कलर पसंद हो आप उस कलर से बना सकते हो और मैं यह आपको एक कलर से बना करके बता रही है पूरी सलाई सबसे पहले ऐसे उल्टा-उल्टा बना करके कम्प्लेट करें यह बहुत जल्दी बन जाता है आप एक घंटे में इसको आराम से बना सकते हो यह छे मैने से एक साल के बच्चे को बन जायेगा यह देखें यह रो पूरा कम्प्लेट हो गया है हमने उल्टा-उल्टा बनाते वे इस रो को कम्प्लेट कर लिया है यह देखें यह पूरा रो बन गया है अब सबसे पहले यह पहला फंदा उतारेंगे यह देखें पहला फंदा उतार और यह दागे को अपने साइट किये फिर इस साइट से भी हमें उल्टा-उल्टा ही बना बना लेना है इसको बनाना बहुत आसान है बहुत जल्दी बन जाता है दोनों साइट से सिर्फ उल्टा-उल्टा बनाना है तो हमने यह दो सलाई बना लिए यह देखें उल्टे की एक लाइन बन करके त्यार हो गई है इसी तरह से हमें टोटल यह उल्टे की 12 लाइन बनेगी यानि हमने 24 सलाई बना करके त्यार करना है यह देखें पहला फंदा उतारेंगे दागे को अपने साइट किये यह देखे इसे दर से उल्टा-उल्टा बनाते हुए पुरे हम 12 रोब बना करके त्यार कर लेंगे यानि 24 सलाई इसको बना लेंगे यह देखें तो हम सबसे पहले अब 24 सलाई बना लेते हैं फिर आपको दिखाते हैं यह देखिए हमने यह टोटल 24 सलाई बना ली है यह देखिए एक दो तीन चार पान छे साथ आठ नो दस ग्यारह बारह यह पूरे बारह रोब बन करके कम्प्लिटर उल्टे किए बारह लाइन है ट्वेल लाइन हमने बना ली है यानि 24 सलाई अब यह देखिए कि हमें क्या करन है अब इस साइट से और इस साइट से दोनु सट रहे हो हैं यह देखिए पहला फ्न उता रहें कि और यह सच करके फिर वाप्स सलाइं डाल आएगया यह देखिए दोक मैं एक करते हुए एक पंदाह हमारे बंद हो गया है अब वापस इस को इस लाइव डाल है फिर एक ताइट या बहुत लूज नहीं करना है यह दिखिए इस तरह से फिर वापस इसको सलाई में टाल देंगे और आगे से दूसरा फंदा ले लिंगे इस तरह से हमारे तीन फंदे बंद हो गए यह देखिए इसे तरह से यह चार कि आख कि आख यह देखिए हमने इस साइट से यह दस फंदे बंद कर दी है अब बाकी के फंदों को हम उल्टा उल्टा बोले लेंगे कि बहुत ही सिंपल बहुत आसान है बहुत जल्दी बन भी जाता है बेबी इसको पहना के बहुत प्यारा लगता है कि इसमें उन भी जादा नहीं लगते और टाइम भी जादा नहीं लगते है यहां पर दस फंदे बंद करने के बाद हमने बाकी के फंदे उल्टा उल्टा बोल लिया है यह देखें वापस जैसे हमने इधर साइट दस फंदे बंद किये थे अब इस साइट से भी हमें दस फंदे बंद कर लेने हैं यह देखें क्योंकि अगर इधर से इस तरह से बंद कर लेंगे यहां पर तो यह ऐसे बंद जाएगा यह जो फली सी चोटी सी बन रही है वो नहीं बनेगा इस वैसे यह इसको उतार के थ्रेट को अपने साइट कर लेंगे फिर यह देखें वापस सलाई में डाल देंगे और दो को दो फंदो को एक साथ बोल लेंगे यह देखें एक फंद हमारा बंद हो गए वापस इसको सलाई में डाल देंगे यह देखें फिर एक फंद और आगे से ले लेंगे और दोनों को एक साथ बोन देंगे यह देखें वापस फिर सलाई में डाल लिए एक फंद आगे से लिए दोनों को एक साथ बून देंगे, यह देखे, इस दरह से एक, दो, तीन फंदा हमारा बंद हो गया, यह देखे, वापस सलाई में डालेंगे, यह देखे, यह चार, अब यह पांच फंदा हो गया, वापस सलाई में डालेंगे, एक फंदा आगे से लेंगे, यह छे हो गया, व वापस सलाई में डालेंगे, एक फंदा आगे से लेंगे, ये नो, वापस सलाई में डालेंगे, एक फंदा आगे से लेंगे, ये दस, ये देखें, तो दस फंदा हमने इस साइट से बंद किया था इधर को, और दस ही हमारा इस साइट को भी बंद हो गया, ये देखें, बाग यह साइड, दोनों साइड से हमने 10-10 फंदे, 10-10 फंदे बंद कर दी हैं, अब बीच में हमारे यह 24, 24 फंदे बच गया हैं, अब इन 24 फंदों को हम उल्टा उल्टा बोलनेंगे जर साइड से हमने सभी फंदों को उल्टा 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 बोलन लिया है, अब आगे देखे कैसे करना है, यह देखे, अब हमें इस साइड से उल्टा ने बुनना है, अब यह पहला फंदा उतारेंगे और सभी फंदों को सीधा बोलनेंगे, यह देखे, यहां पर इस तरह स सीधा बोन लेंग rocky यहांप सिधा भूनना है यहांप हमने थोड़ा चेंज किया है आप ध्यान देना यह देखे इसको सीधा भूनना है मैं है कि इधर साइड जितने भी हमने यह बुने हैं, यह सभी को उल्टा उल्टा बुने हैं, उल्टे साइट से और सीधे साइट से दोनों साइट से, सिर्फ हमें यहाँ पे यह सीधा बुन रहे हैं, यह देखे, उल्टे साइट से तो हमें उल्टा बुनना है, सीधे साइट से हमें यह उल्टा नहीं यहां पर यह देखिए वापस यह पहला फंदा उतारेंगे यह देखिए और उल्टे साइट से हमें उल्टा ही बनाना है उल्टे साइट से हमें सीधा नहीं बनाना है यह देखिए उल्टे साइट से हमने पूरी सलाय उल्टी बना करके कंप्लेट कर लिए यह देखिए अब हमें क्या करना है यह देखिए पहला फंदा हमने उतार लिया दूसरा इसी तरह से सिधा बना लिया और धागे को अपने साइट किया अब दो फंदों को एक साथ यह दे देखें, वापस धागे को अपने साइड किया फिर दो फंदे लिये यद देखें दो फंदे लिये वापस ऐसे जाले बना लिया यह देखे, धागे को वापस अपने साइड लिया, दो फंदे को, यह देखे, दो फंदे को एक साथ लेते वे, यह जाले बना लिया, तो इस तरह से हमारे कोई फंदे बढ़ेंगे नहीं, यह जितने फंदे हैं, उतने फंदे रहेंगे, धागे को अपने साइड किया, देखे दो फंदें में से सलाई को निकालते वे ये देखें, ये जाली बना लिया, तो कोई भी फंदा बढ़ता नहीं है, जितने फंदें हैं उतने फंदें रहेंगे और जाली भी बन जाएगे, धागे को अपने साइड किया, ये देखें, दो फंदें लिया और जाली बना लिया, और जाली बना दिया यह देखें, इसी तरह से सभी फंदों में जाली बनाते जाना है, यह देखें, यह दोरी डालने के लिए हम इस तरह से जाली बना रहे हैं, जिसमें हम दोरी डाल देंगें, कि बेबेईज के पैर से यह जूती निकलेगी नहीं, यहां पे हम दोरी बना के डाल देंगे जिसे वह बंद जाएगा अब यह देखें उल्टे साइट से हमें सभी फंदों को उल्टा बुलना है जो जाली बनाया उन फंदों को भी और जो बिना जाली के हैं सभी फंदों को उल्टा उल्टा बना लेना है यह देखें इस तरह से सभी फंदों को उल्टा उ हो गया तो आपको बहुत अच्छी तरह से समझ में आ जाया गया है मैं तेrans अपंत कर लिए और यह देखें यह जाली बन करके तैयार हो गयी है यह सब फंदों में जाली बनाए थे जा अबमें क्यार चर्णने इस दर्ले पहला फंदा उतारें है पर एक उल्टा और एक सीधा तो यह सीधा का फंदा हमने पहले उत्तार लिया और यह धागा अपने साइट किया और यहाँ पर उल्टा बुन लिया फिर वापस धागा पीछे को यह सीधा बना लिया फिर वापस धागा अपने साइट को फिर यह उल्टा बना लिया इसी तरह एक उल्टा एक सीधा बनाते वे हमें बॉडर बनाना है इसी तरह से एक उल्टा एक सीधा करते वे हमें बॉडर बनाते जाना है अब देखे दूसरी साइड से उल्टे साइड से हमें क्या करना है जो फंदा जैसा है पहला फंदा उतारेंगे क्योंकि यह सीधे का है अब वापस धाग अपने साइट किया यह उल्टे का है तो इस पर उल्टा बूल लेंगे वापस पीछे को किया यह देखे यह सीधे का है यह फंदा जैसा है उसको हमें वैसा जी बनाना है यह देखिए बस इस बार और आपको ध्यान रखना है फिर आगे आगे सलाई से तो बिलकुल क्लियर हो जाएगा साब बॉर्डर पता चलने लाएगा यह देखें यह उल्टा है उल्टा सीधे पर सीधा यह देखें अब यह बॉर्डर साब पता चल रहा है देखें एक उल्टा और एक सीधा यह बॉर्डर पता चल रहा है वापस ऐसे आप 1,5-2 इंच जितना भी बढ़ बना आना चाहो आप बना सकते हैं ऐसे एक उल्टा एक सीधा बॉर्टर बनाते लगे जितना बड़ा आपको चाहिए, आप उतना बना सकते हो, आप एक इंज बनाना चाहो, एक इंज बना लो, डेड़, दो इंज, जितना बनाना चाहो, आप बना सकते हो, अब इसको हम पहले बना लेते हैं, एक उल्टा एक सीधा बॉर्डर बनाते वे, पूरा हम बना लेते हैं यह देखे फ्रेंट्स हमने ये पूरक बार्डरबर दिर्यार कर लिए अब इसे अब सारे फंदों को बंद कर देंगा जैसे अममने यहां पर बंद किया था वैसे यह देखे दो लेते वह गिए देखे बोन दिया 1 फंदा बचा वापस हलाई में डला आगए से एक फंदा लिया यह कि इस सलेसे और इसिपोंदे ऐ Combel इसे बंड पूरे सार बंड करने से सीथे साइड को यह found करें यह दEखे इस žेडी बंड हमाइगी दो दू फंदे को एक साथ बून लिया, एक फंदा बच बहुत जदर टाइट या बहुत जदर लूज नहीं बंद करेंगे थोड़ा बड़ा धागे ईसको cut कर लेंगे, यह देखिए, और इसके बीच से निकाल करकरके से tight कर देंगे, यह देखिए अब यहां से हम इसमें बना लेंगे इस तरह से ख्रोसी से चेन बना लेंगे यह देखिए आपको जितनी बड़ी चेन बनानी है आप बना सकते हैं यह जो हमने जाली बनाई है उसके बीच में से इस डोरी को बांधेंगे यह देखिए इसी तरह से हम डोरी बना लेते हैं देखिए हमने यह दोरी बना करके त्यार कर लिया है अब इसको हम सिलाई करेंगे यह देखिए यह हमारा उल्टा साइड है यह सीधा साइड है इसको ऐसे फोल्ड कर लेंगे सीधा साइड अंदर को रहेगा पूल्टे साइड से हमें सिलाई लगाना अब यहां से इस तरह से सिलाई करते वही है अब पूरा इसको सिलाई कर लेना है यह देखिए यह देखिए इस तरह से जो हमने यह फंदे उतारें यह चेंसा बना है इसमें से लेते वे हम इसको सिलाई कर लेंगे यह देखिए अब यह इसी तरह से हम पूरा सिल करके कंप्लीट कर लेते हैं कि यह देखिए सिल करके पूरा कंप्लीट हो गया अब इसको सीधा कर लेते हैं कि इस चोटे बेभी का बूट कितना प्यारा सबन करके त्यार हो गया यह देखिए और यहां पे इसमें बांदने के लिए यह जो हमने डोरी बनाई थी इसको डाल देंगे यह देखिए यह दोरी डाल करके यह देखिए इतना प्यारा सब्सक्राइब बहुत प्यारा लाएगा यह देखिए और बहुत करके आपको सकते हैं Thank you